मंत्रों का ग्यान ना सिर्व ध्यान बढ़ाता है बल्कि करता है आपकी सेहत में भी वृध्धी मंत्र कैसे करते हैं आपकी सेहत पर मैजिक आईए जानते हैं मंत्र एक तरह से शब्द की शक्ति है जिस तरह से ताप की उर्जा होती है प्रकास की उर्जा होती है तो इसी तरह से ध्वनी उर्जा जो है वो मंत्र है इसको सब्द ब्रह्म कहा गया है उर्जा को शब्दों की उर्जा को ब्रह्म कहा गया है और इसका प्रयोग वैदिक काल में काफी समय तक होता रहा है इसको शाप के रूप में भी देख सकते हैं आप वर्दान के रूप में भी देख सकते हैं इसी शक्ती का प्रयोग जो है वो किया गया दूसरा आज के ज्यानिक युग है इस संदर में हम बात करें तो जो भी आजकल चिकित्सा जगत में अल्ट्रासावन इंफरा स्वानिक जो भी चिकित्सा चल रही है वो वह सब्द का ही एक-तरे से प्रयोग है, मंत्र का ही एक-तरे से प्रयोग है जैसा सब जानते हैं विज्ञान की भासा में कि 20 कंपन प्रती सेकंड से लेके 20,000 कंपन प्रती सेकंड तक जो हमारे कान सुन सकते हैं लेकिन उससे उपर की जेदी ध्वनी हैं फ्रीक्वेंसी की या 20 से कम की ध्वनी हैं वो हमारे कान नहीं पकड सकते लेकिन वही द्वनी बड़ी महत्वपूर्ण होती है जिनको आप अल्ट्रा साउंड के रूप में जानते हैं वह द्वनी जो है बड़े-बड़े रोगों को चिकित्सा जगत में आच्चमतकार पैदा कर रही है तो वास्तव में यह एक तरह का आधुनिक मंत्र विक्यान है क तो तेवल फर्क इतना है कि उस समाय के वैढिक काल गजो समय था उसमें मशीनं और उपकरण नहीं होते थे … लेकिन व्यक्तिका शरीर वह यंत्र के काम करता था और उसका मन जो है शक्ति व्यक्तित्व वो तंत्र का काम करती थी तो इस तरह से उस समय के वैदिक यूग में लोग जो है उस मंत्र शक्ति का प्रयोग किया करते थे और जिसका चमतकारी परणाम दिखाई देता था वास्तव में यह विज्ञान हमारा बहुत ही महत्पूर्ण विज्ञा उसके साथ में व्यक्तित तो जुड़ा होता है उसका आत्म परिश्कार की साधना उसने कितनी की है उसने अपना कितना तपाया है तब जाके यह मंत्र शक्ति जो है व्यक्ति की काम करती है यह बड़े खेद की बात है कि आज के समय में ऐसे व्यक्तित तो आपको बड़े बिर उलेकिन यदि यह सारी कसोटियां उतार ली जाएं जैसे कि आप susceptible का परिस्कार कर लिया जाए सही मंत्र का जो है प्रयोग किया और उससे विशेस प्रकार की ध्वनी निकलती हैं मंत्रों के अर्थ भले ही नहीं समझ में आते हों आपको कि मंत्र का अर्थ क्या है इसलिए इनको अनर्थक बोलते हैं मंत्रों को जिनके अर्थ समझ नहीं सकते लेकिन इनके ध्वनी इनके उच्यारण जो होते हैं वो एक तर जरूरी नहीं है कि जो मंत्र आपकी जिवहा द्वारा बोले जा रहे हैं बलकि जो आपकी भावनाय हैं जो आपकी विचारनाय हैं वो उससे जादे शक्तिसाली होती है भली आपकी जिवहा से चीज प्रगट नहीं हो रही है लेकिन भावनाय विचारनाय जो है जैसे उधारन की गती से द्वनी चलती है लेकिन जब यह द्वनी एलेक्ट्रो मेगनेटिक फोर्स जो रहती है रेडियो तरंगे रहती है उनके साथ जब यह इनको जोइंड कर देते हैं तो इनकी गती एक लाग शालीस जार किलोमीटर प्रती सेकंड हो जाती है तो कहना का मतलब है जो भौ और अंदर के अंगों को भी प्रभावित करती है तो एक ऐसा विज्ञान है जिसको फिर से एक शोध की आवश्यक्ता है और व्यक्तियदी अपने जीवन को परिस्क्रित करें तो यह मंत्रशक्ती फिर से प्रभावसाली हो सकती है